हाँ तो प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आपका इस ऑनलाइन क्लासेज में हम ए जे यादव आपका स्वागत करते हैं। बच्चों, आजकल पढ़ाई ऑफलाइन नहीं हो पा रही है तो हमने ऑनलाइन आपको पढ़ाने का प्रयास करना शुरू किया है। हमने आपको जितना पढ़ाया था ऑफलाइन, उसके बाद ऑनलाइन में कुछ मटेरियल उपलब्ध कराने का प्रयास कर रहे हैं। हमें पूरी उम्मीद है कि आप इसको पढ़ेंगे, समझेंगे और लाभ उठाएँगे। बच्चों, आज ग्रामर का एक बहुत ही बेहतरीन टॉपिक जिसको सिंटैक्स के नाम से जाना जाता है, उसकी हम शुरुआत करने जा रहे हैं। यह सिंटैक्स तो वास्तव में प्रशांत महासागर के जितना गहरा है और हिमालय के जितना ऊंचा है, और है ग्रामर का बहुत ही इम्पोर्टेंट नियम, इसको हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। तो इस टॉपिक को पढ़ने के लिए हम स्टेप बाय स्टेप सभी पार्ट ऑफ स्पीच के रूल्स से आपको अवगत कराएंगे। तो जिसमें से आज आपको हम रूल्स ऑफ नाउन बताने जा रहे हैं। आप लोग ध्यानपूर्वक वीडियो को पढ़िए, अंत तक समझने की कोशिश करिए और ध्यानपूर्वक सुनेंगे तो निश्चित रूप से आपके समझ में टॉपिक आ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं रूल्स ऑफ नाउन। इसमें बच्चों रूल्स ऑफ नाउन में सबसे पहले आपको नंबर, वचन, जिसको वचन कहा जाता है, इसके बारे में जानकारियाँ दी जाएंगी। नाउन्स दिखने में तो कुछ होते हैं लेकिन उनकी एक्चुअल पोजीशन कुछ और होती है, सेंटेंस में उनकी भूमिका कुछ और होती है। तो इसी संबंध में कुछ नाउन से संबंधित नियम यानी संज्ञा से संबंधित नियम आपको जानकारी होनी चाहिए। तो सबसे पहले देखते हैं रूल नंबर 1। इसमें बच्चों आपको बताया जा रहा है कुछ नाउन के सिंगुलर और प्लूरल, अर्थात कुछ संज्ञाएं ऐसी होती हैं जो एक वचन और बहुवचन में समान रूप से प्रयोग किए जाते हैं। जैसे एग्जाम्पल दिया गया सीप, जिसके माने भेड़ होता है, डियर जिसके माने हिरन होता है, स्वाइन माने सुअर होता है। ये ऐसे संज्ञा हैं जिनको एक वचन और बहुवचन दोनों में प्रयोग किया जाता है, यानी इनके साथ सिंगुलर वर्ब भी लगता है और प्लूरल वर्ब भी लगता है। एग्जाम्पल में आपने देखा द सीप इज ग्रेजिंग और many sheep are grazing in the field, यानी सीप के साथ हम कभी यस नहीं लगा सकते, लेकिन इसके साथ आर भी लग सकता है और इज भी लग सकता है, यानी सीप सिंगुलर और प्लूरल दोनों है, इसमें कभी यस लगाने की कोशिश नहीं करेंगे। उसी प्रकार डियर देख लीजिए, the deer was running in the forest. अब डियर भी देख लीजिए, सिंगुलर नाउन के रूप में वाज लगाया गया है और वाक्य नंबर 4 में the deer are sitting in the field, इसमें डियर के साथ यस नहीं लगाया गया है क्योंकि ये प्लूरल के रूप में भी प्रयोग किए जाते हैं। तो आपने देख लिया रूल नंबर एक कि ये तीन नाउन ऐसे हैं जो सिंगुलर और प्लूरल समान रूप में प्रयोग किए जाते हैं। आइए रूल नंबर दो देखें क्या कहता है, स्कोर, जिसको कौड़ी कहा जाता है। एक कौड़ी में बीस वस्तुएं होती हैं। स्कोर, हंड्रेड जिसके माने सौ होता है, थाउजेंड, डोजन, दर्जन के पहले अगर कोई संख्या होती है तो यस नहीं लगाते हैं। फिर से समझें, यदि स्कोर, हंड्रेड, थाउजेंड, डोजन के पूर्व कोई संख्या होती है तो यस उसके साथ नहीं लगता, अर्थात स्कोर्स, हंड्रेड्स, थाउजेंड्स और डोजन्स नहीं होता है। किंतु यदि इनके पूर्व संख्या नहीं होती है तो बहुवचन बनाने के लिए यस लगाते हैं तथा उसके बाद ऑफ का प्रयोग किया जाता है। अब ध्यानपूर्वक देखें, जैसे कहा जाए I bought three dozen mangoes. अब इसमें देखिए डोजन का जिक्र हुआ है, डोजन के पहले थ्री संख्या का प्रयोग हुआ है, इसलिए डोजन के साथ यस नहीं लगा है। लेकिन अगर डोजन के पहले थ्री ना लगा होता तो हम करते डोजन्स, यानी हमको अगर ऐसे लिखना होता कि मैंने दर्जनों आम खरीदे तो हो जाता I bought dozens of mangoes. Second example से देख लीजिए, my father gave me five hundred rupees. यहाँ भी हंड्रेड के साथ कोई यस नहीं लगा है क्योंकि उसके पहले एक संख्या फाइव आ गया है। अगले एग्जाम्पल में देख लीजिए, हंड्रेड्स ऑफ रुपीज़। अब यहाँ हंड्रेड के पहले कोई संख्या नहीं है इसलिए हंड्रेड में यस लगा दिया गया है। आपके परीक्षा में इसी प्रकार का सवाल पूछा जाएगा, लिखा रहेगा हंड्रेड ऑफ रुपीज़, तो वहाँ हंड्रेड नहीं बल्कि हंड्रेड्स आपको पढ़ना होगा। अगले एग्जाम्पल में देखें, thousands of persons gathered there, तो पर्सन्स के पहले ऑफ लगा है, थाउजेंड्स, थाउजेंड्स के पूर्व कोई संख्या नहीं लिखी गई है इसलिए इसके साथ यस लगा है। लेकिन थाउजेंड्स के पहले टू थ्री फोर कोई संख्या होती तो थाउजेंड में हम यस नहीं लगाते। एग्जाम्पल नंबर पाँच आप देख लीजिए, डोजन्स ऑफ सीड्स, यानी डोजन के पहले भी कोई संख्या नहीं लगी है तो इसीलिए इसके साथ यस लगाया गया है। अब हम रूल नंबर तीन की तरफ रुख करते हैं। बच्चों यहाँ दिखाया जा रहा है कि कुछ नाउन देखने में सिंगुलर लगते हैं लेकिन अर्थ में प्लूरल होते हैं, अतः इनके बाद हमेशा बहुवचन क्रिया का प्रयोग होता है, जैसे people, cattle, poultry, vermin, gentry, police, military, public. इन शब्दों के साथ कभी भी यस नहीं लगाया जाता है, ये हमेशा बहुवचन रूप में पाए जाते हैं, इनके साथ कभी भी यस लगाने की गलती नहीं करेंगे। जैसे लिखा हुआ है cattles are grazing in the field, तो कैटल खुद बहुवचन है, इसके साथ यस लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है, कैटल के साथ आर लगेगा। जेंट्री के साथ आपका प्लूरल वर्ब लगेगा। पुलिस भी कभी एक वचन में प्रयोग नहीं होती है। अब कहेंगे पुलिस का तो एक वचन क्या होता है, पुलिस का एक वचन होता है पुलिस मैन।
फिर पीपल भी उसी प्रकार से है, पीपल भी कभी भी सिंगुलर में नहीं प्रयोग किया जाता, इसके साथ हमेशा प्लूरल वर्ब का प्रयोग किया जाएगा। जैसे एग्जाम्पल में देखें लिखा हुआ the people of America are rich, यानी अमेरिका के लोग धनी हैं, यानी हमेशा बहुवचन इनमें प्रयोग होता है। हाँ, एक नोट यहाँ देख लीजिए कि पीपुल का अर्थ लोग या जनसमूह से होता है, किंतु पीपुल्स का अर्थ राष्ट्र होता है। ध्यान रखिएगा, पीपुल में अगर यस लग जाए तो उसका मतलब होता है राष्ट्र, देश, कंट्री। रूल नंबर चार कह रहा है कुछ नाउन का प्लूरल नहीं होता है, वह केवल सिंगुलर में प्रयोग होते हैं, यानी उनका बहुवचन नहीं बनता है। जैसे सीनरी हो गया, फर्नीचर हो गया, हेयर हो गया, bread, advice, information, luggage, mischief, poetry, machinery, alphabet, offspring और न्यूज। ये ऐसे नाउन्स हैं जिनका बहुवचन नहीं होता है, ये हमेशा सिंगुलर में प्रयोग किए जाते हैं और जब ये सिंगुलर हैं तो इनके साथ सिंगुलर क्रिया भी लगेगी। एग्जाम्पल देख लीजिए, the sceneries of Kashmir are beautiful. Sceneries नहीं होगा बल्कि सीनरी होना चाहिए, यहाँ गलती सीनरी में है। अगले एग्जाम्पल में देखें, Shelley's poetries are very charming. तो पोएट्रीज कभी नहीं होगा, पोएट्री होगा। तो पोएट्रीज में गलती थी, उसे फर्नीचर है, हेयर है, एडवाइस है, इंफॉर्मेशन, इन सब का बहुवचन नहीं होता है। इनको बहुवचन में बनाने के लिए देखिए हम क्या करते हैं। अगर हमें फर्नीचर का बहुवचन बनाना हो तो फर्नीचर्स नहीं करेंगे। यहाँ देखिए लिखा होगा आर्टिकल्स ऑफ फर्नीचर, दिखाई दे रहा होगा आर्टिकल्स ऑफ फर्नीचर होता है, ना कि फर्नीचर्स। फिर उसी प्रकार ब्रेड का बनाना हो तो loaves of bread, pieces of advice, acts of mischief, pieces of information, ऐसे शब्दों का प्रयोग करके हम इनका बहुवचन बना सकते हैं, लेकिन इनमें कभी एस नहीं लगाएंगे। अगला एग्जाम्पल देख लीजिए, जो कलेक्टिव नाउन होते हैं, यानी जिसको हम समूहवाचक संज्ञा कहते हैं, ये सामूहिक रूप से जब होते हैं तो इनको एक वचन माना जाता है, किंतु जब वो भिन्न भिन्न व्यक्तियों में विभाजित हो जाता हो तो उसके साथ हम प्लूरल वर्ब का प्रयोग करते हैं, जैसे कमेटी, गवर्नमेंट, ज्यूरी। अब पहला एग्जाम्पल देख लीजिए, committee were one on this point, यानी इस बिंदु पर पूरी कमेटी एक थी। तो यहाँ कमेटी को संगठित रूप में दिखाया गया है, इसीलिए सिंगुलर, लेकिन सिंगुलर होना चाहिए तो यहाँ जो सहायक क्रिया लगी है वर, वो गलत है, वर ना होकर के कमेटी के साथ वाज लगना चाहिए। वहीं अगले एग्जाम्पल में देखिए, the committee was divided one on one point, अर्थात एक ही बिंदु पर पूरी कमेटी विभाजित हो गई। यहाँ एक कलेक्टिव नाउन को कई टुकड़ों में बांट दिया जा रहा है, इसलिए इसके साथ प्लूरल वर्ब यानी बहुवचन क्रिया का प्रयोग होना चाहिए, वर लगना चाहिए।
रूल नंबर छः कह रहा है, कुछ नाउन देखने में प्लूरल लगते हैं लेकिन इनका प्रयोग सिंगुलर नंबर में होता है। जैसे सिविक्स हो गया, जिसको नागरिक शास्त्र कहते हैं, इकोनॉमिक्स हो गया, फिजिक्स हो गया, मस मैकेनिक्स हो गया, मैथमेटिक्स, न्यूज और इनिंग्स। इनके साथ कभी भी बहुवचन क्रिया का प्रयोग नहीं होना चाहिए। ये हमेशा सिंगुलर क्रिया, ये हमेशा सिंगुलर माने जाते हैं, इसीलिए इनके साथ हमेशा सिंगुलर क्रिया का प्रयोग होता है। जैसे फिजिक्स के साथ कभी आर नहीं लगा सकते आप, physics is a difficult subject, ना कि फिजिक्स are. वैसे न्यूज़ हो गया, न्यूज़ भी बहुवचन में नहीं प्रयोग किया जाता है, इसके साथ पीसेज ऑफ न्यूज़ या अन्य सब तरीके से इसका बहुवचन बनाया जाता है। अब हम रूल नंबर सात की ओर बढ़ रहे हैं। कुछ नाउन हमेशा बहुवचन में ही प्रयोग होते हैं, जैसे स्पेक्टिकल्स जिसको चश्मा कहते हैं, सीजर्स कैंची, tongs, alms, riches, trousers, spirits, thanks. इनको हमेशा प्लूरल में प्रयोग करते हैं और जब ये प्लूरल होंगे तो इनके साथ प्लूरल क्रिया भी आएगी, यानी बहुवचन क्रिया भी आएगी। जैसे लिखा, her spectacles are very beautiful, my scissors are very sharp. आपकी परीक्षा में कैसे गलती पूछी जाएगी, स्पेक्ट स्पेक्टिकल्स के साथ आर ना लगा करके इज लगा रहेगा, तो आप वहाँ गलती पकड़ लीजिएगा कि यहाँ आर नहीं लगना चाहिए, इज लगना चाहिए। अब देखिए रूल नंबर आठ। रूल नंबर आठ कह रहा है, क्या कह रहा है, कुछ बीमारियों के नाम जैसे मम्स, मीसल्स, ये दोनों एक बीमारियां हैं, तथा खेल कूदों के नाम हो गए जैसे जिम्नास्टिक्स, बिलियर्ड्स, ड्राट्स आदि ऐसे नाउन हैं जिनका प्रयोग सिंगुलर में ही होता है, इनके साथ कभी बहुवचन क्रिया नहीं लगाई जाती है। जैसे मम्स हो गया तो मम्स में लास्ट में यस लगा हुआ है, तो इसको देख करके नहीं मान लेंगे कि ये बहुवचन है, ये सिंगुलर ही है, इसके साथ सहायक क्रिया या जो भी मुख्य क्रिया होगी सिंगुलर लगेगी। जिम्नास्टिक हो गया, बिलियर्ड्स हो गया, इनके साथ भी सिंगुलर क्रिया का प्रयोग किया जाएगा। रूल नंबर नौ की ओर बढ़ते हैं। एब्स्ट्रैक्ट और मटेरियल नाउन्स हमेशा सिंगुलर फॉर्म में ही प्रयोग होते हैं, इनका प्लूरल फॉर्म नहीं बनता है। जैसे copper, kindness, tin, anger, sympathy, water, milk, rice, iron, wheat, brick, stone, इनका बहुवचन नहीं बनाया जाता। ध्यान रखिएगा, कौन कौन नाउन, एब्स्ट्रैक्ट नाउन और मटेरियल नाउन, ये हमेशा सिंगुलर में ही प्रयोग किए जाएंगे। हैं, जैसे कहा जाए पहला example, my sympathies are always with the poor. यहाँ सिम्पथाइज नहीं, सिम्पथीज आपका एक गलत शब्द है, ये सिम्पथी होना चाहिए क्योंकि ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन है और एब्स्ट्रैक्ट नाउन को कभी बहुवचन में प्रयोग नहीं किया जाता है, इसलिए इसके साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब लगना चाहिए, तो सिम्पथी होना चाहिए, ना कि सिम्पथीज।
अब रूल नंबर दस पर आ जाइए। जब कोई नाउन किसी कंपाउंड वर्ड में एडजेक्टिव का काम करता है तो हमेशा सिंगुलर में प्रयोग किया जाता है। जैसे ये टेन रुपी नोट, अब यहाँ देखिए ए टेन रुपी नोट ये हमेशा सिंगुलर एक कंपाउंड वर्ड में विशेषण का काम कर रहा है, इसलिए इसको सिंगुलर ही मानेंगे। इसका एग्जाम्पल देख लीजिए, इनकरेक्ट के में लिखा है he gave me a five rupees note. यहाँ ये फाइव रुपीज़ नहीं, ये फाइव रुपी नोट होना चाहिए। अब रूल नंबर ग्यारह पर आ जाइए। समाचार पत्रों तथा पुस्तकों के नाम तथा कोई देशों के नाम, चाहे वो देखने में प्लूरल ही क्यों ना हो, लेकिन अर्थ में सिंगुलर होते हैं। जैसे the United States of America, इसको हमेशा सिंगुलर माना जाएगा क्योंकि एक देश का नाम है। The Hindustan times, अब यहाँ टाइम में यस लगा, इसका मतलब यह नहीं कि प्लूरल हो गया, इसको सिंगुलर नाउन के रूप में माना जाएगा। The Arabian nights एक किताब का नाम है, अलिफ लैला, इसको भी सिंगुलर मानेंगे, इसके साथ भी सिंगुलर वर्ब प्रयोग किया जाएगा। मीन्स, अगला देख लो रूल नंबर बारह, मीन्स, पेन्स, वैगेज, ये ऐसे नाउन हैं जो प्रयोग के आधार पर कभी सिंगुलर हो जाते हैं तो कभी प्लूरल हो जाते हैं। मीन्स के बारे में देख लीजिए, जब विधि या माध्यम के अर्थ में प्रयोग होता है तो सिंगुलर या प्लूरल दोनों में प्रयोग किया जा सकता है। जैसे she achieved greatness by his means or these means, this means और these means, every means has been tired. उसी प्रकार आपका मीन के बाद जो अगला शब्द है वो है पेंस। पेंस माने कष्ट होता है या प्रयास होता है, इसका भी सिंगुलर और प्लूरल दोनों होता है। ग्रेट पेंस वर टेकन या much pains has been taken, तो दोनों सही है, यानी पेंस सिंगुलर में भी प्रयोग होता है और पेंस प्लूरल में भी प्रयोग किया जाता है। अब देखिए वैगेज का रूप जो होता है वो प्लूरल होता है, किंतु अर्थ के अनुसार उसके साथ सिंगुलर या प्लूरल वर्ब आ सकता है। Wages of sin are death, यहाँ वैगेज का मतलब होता है मजदूरी नहीं, वैगेज का मतलब होता है परिणाम, तो वैगेज ऑफ सिन के साथ सिंगुलर वर्ब लगा है इज. अब यहाँ देख लीजिए his wages is hundred rupees, ये भी यहाँ वैगेज का अर्थ बहुवचन रूप में दिखाया गया है, इसलिए इसके साथ आर सहायक क्रिया लगी है। रूल नंबर तेरह देख लीजिए, ब्रदर, क्लाथ और फिश ऐसे नाउन हैं जिनके प्लूरल में दो रूप होते हैं और दोनों के अर्थ भिन्न भिन्न होते हैं। जैसे ब्रदर का जो पहला पहला बहुवचन है वो है ब्रदर्स, और ब्रदर्स का मतलब होता है the sons of the same parents, एक ही माता पिता के पुत्र हैं तो उनको हम ब्रदर्स कहेंगे। लेकिन ब्रदर्स का एक दूसरा बहुवचन होता है जिसको कहते हैं ब्रदरेन, और ब्रदरन का मतलब होता है मेंबर्स ऑफ ए सोसाइटी, एक समाज के लोग जिसको भाईचारा के रूप में देखा जाता है तो वो ब्रदरन होता है। उसी प्रकार क्लाथ के दो बहुवचन हैं। क्लाथ में जब यस लगता है तो इसका मतलब होता है ऐसे कई टुकड़े जो सिले हुए ना हो, वो क्लाथ हो गए। लेकिन क्लाथ में जब ई एस लगता है तो इसका तात्पर्य होता है सिले हुए कई कपड़े, यानी क्लाथ में जब एस लगेगा तो बिना सिले हुए कई कपड़े, और क्लाथ में जब ई एस लगेगा तो सिले हुए कई कपड़े। ये ध्यान रखिएगा। फिश का दो मतलब देख लीजिए। फिश में क्या होता है, जब कभी मछलियों को मिलाकर एक समूह में देखा जाता है या भोजन के रूप में देखा जाता है तो इसका प्लूरल फिश ही रहता है, फिशेज नहीं होता है। लेकिन जब मछलियों को अलग-अलग रूप में देखा जाता है तो इनको बहुवचन के रूप में फिशेज के रूप में हम इसको लिख सकते हैं। जैसे लिखा there are ten fishes in this in the basket, इस टोकरी में दस मछलियाँ, इनको बहुवचन के रूप में देखा जाता है तो फिशेज। लेकिन जब सिंगुलर के रूप में देखा जाएगा, भोजन के रूप में देखा जाएगा, कलेक्टिव नाउन के रूप में देखा जाएगा तो फिश का बहुवचन फिश नहीं होगा, बल्कि फिश को सिंगुलर में प्रयोग किया जाएगा या फिश का प्लूरल फिश ही माना जाएगा, वहाँ उसको बहुवचन के रूप में फिशेज नहीं करेंगे, ये ध्यान रखना है। अगला नियम देख लीजिए। अभिवादन में रिगार्ड्स या कॉम्प्लीमेंट्स का प्रयोग किया जाता है। रिगार्ड माने सम्मान, कॉम्प्लीमेंट्स माने भी सम्मान होता है, इनके साथ यस लगा रहता है। वर्ड शब्द प्रतिज्ञा या वचन के अर्थ में सिंगुलर तथा शब्द के अर्थ में प्लूरल होता है, ध्यान रखना है। He did not keep his word, ये प्रतिज्ञा हो गया, और there are seven words in the sentence, इस वाक्य में सात शब्द हैं, तो वर्ड का मतलब प्रतिज्ञा भी होता है और वर्ड का मतलब शब्द भी होता है। तो जब प्रतिज्ञा के सेंस में यूज़ किया जाएगा तो इसके साथ कोई यस नहीं लगेगा, यानी इसका बहुवचन नहीं होगा। लेकिन जब शब्द के रूप में इसको प्रयोग किया जाएगा तो वहाँ यस लगेगा। अब नीचे बच्चों कुछ शब्द ऐसे दिए गए हैं जिनके प्लूरल और सिंगुलर दोनों अलग-अलग दिए गए हैं, आप इन दोनों को बढ़िया से पढ़ लीजिए और याद कर लीजिए। इसका अगला भाग अगले पार्ट में बताया जाएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।